सबसे पहले दो लेटर पानी लें अगर एक रूम में समोसम करनी है और मिक्स करने के लिए उसमें थोड़ी-थोड़ी समोसम डालें और इस तरीके से दोनों हातों से उसे मिक्स करें धीरे-धीरे mix करते रहें समोसम को यह हमारे पास green समोसम है और यह हमने दोखो किस तरीके से mix कर रहे हैं दोनों हातों से और हतेली से इस तरीके से आप mix करें जब अच्छी तरीके से यह mix हो जाए तब आपको इसमें फैमिकोल भी डालना है फैमिकोल डालने के लिए सबसे पहले पानी ले और पानी में इस फैमिकोल को अच्छी तरीके से मिलाएं पानी में जब आप फैमिकोल डालने और इसे अच्छी तरीके से मिला लें तब ही आपको इसमें डालना है यह हमने फैमिकोल डाल लिया है बाल्टी में और फिर हम इसको हाथ से मिला करके इस बाल्टी में डालेंगे तो यह हमने पूरे थैली डाल ली है फैमिकोल की यह दोखो अब हम मिला रहे हैं यह हमारा फैमिकोल जो मिल चुका है अब हम इसे एक बार हाथ से और करेंगे तो दोस्तों ये देखो मैं हास से कर रहा हूं इसमें एक भी रेशा नहीं है फैमिकॉल का सब ये घुल चुका है देखो अगर इसमें जिंदा फैमिकॉल रह जाता है तो वो अच्छी तरीके से मिल नहीं पाता अब हम इस फैमिकॉल को समोसम में डालेंगे ये हमारी ग्रीन स समोसम है, यह हमने समोसम में डाल लिया है, यह काफी पानी हो गया है, और यह हम अपने बुरुस के अनुसार इसमें और पानी भी डालेंगे अभी, पहले हम इसे अच्छी तरीके से मिलाएंगे, यह दोस्तो हम दोखों मिला रहे हैं समोसम को अच्छी तरीके से धीरे धीरे और अपने बुरुस के हिसाब से आप इसको यानि के आप अपने हिसाब से थोड़ा पानी इसमें कमती बरती भी कर सकते हैं यह हमने अपने हिसाब से पानी कर लिया है क्योंकि हमारे कमरों पर पहल औवा नहीं है तो आपको पतला मानना पड़ता तो दोस्ते यह हमारा जो है दूसरा कोट यानि कि final कोट है यह हमने पहले इससे पहले लगा लिया था यह हमारा final है दोर कितना सुन्दर लग रहा है यह बस यह को स्टॉट भी मना रहे हैं आओ और हाँ आप इसे सुकाने के लिए फैन चला सकते हैं ये दोखो दोस्तो कितना सुन्दर लग रहा है तो दोस्तो हमारी ये वीडियो कर आपको अच्छी लगे तो हमारी इस वीडियो को लाइक सस्क्राइब और कमेंट में अपनी राय जरूर दें अब कुछ कमी हो तो ब सद्वारी पैंटर सापनी वींडो को फाइनल करें ये जो है कत्रिया कट्रिया कलर बोलते हैं हम इसको इंदर में आप जोस्तो बोर्डर हमने कठ यह घंडर का बोर्डर बनाया ये फाइनल हो चुका है जय जय भारत जय जवान जय किसाँ बंदमात का